हेलो दोस्तों, सुबह का वक्त है, पिंकी और मुन्नी छत पर सो रही हैं और यहाँ पर सिद्धार्थ और पिंकी के बाबूजी दोनों जन बैठकर बात कर रहे हैं। और यहाँ पर सीमा गैया को खाने के लिए चारा दे रही है। ये लो मेरी मनचली, तुम्हें भूख लगी होगी, ये लो घास खाओ। अरे सिद्धार्थ बेटा, तुम शहर में क्या काम करते हो? यहाँ गांव में तो तुम्हारा बहुत खेत बाड़ी है, तो तुम कहाँ रहते हो? गांव में ज़्यादा रहते हो या फिर शहर में रहते हो? पापा जी, हमारा शहर में बहुत बड़ा बिजनेस है, इसलिए हम ज़्यादातर शहर में ही रहते हैं। पर अब मैं गांव में ही रहूँगा। दादाजी ने कहा था शादी करके गांव में ही रहना तुम, यहीं पर दादा की रियासत संभालूंगा। हाँ सिद्धार्थ बेटा, तुम्हारा बहुत अच्छा विचार है, यहीं पर रहो, अपने दादाजी की रियासत को संभालो। हाँ पापा जी, ये सब तो सही है, पर मुझे खेती बाड़ी का काम बिल्कुल भी नहीं आता है, मैं कैसे काम करूँगा यहाँ पर रहकर? अच्छा पापा जी, क्या आप मुझे सिखाओगे खेती का काम? आप कुछ बातें बता देते खेती के बारे में तो अच्छा रहता। अरे हाँ हाँ सिद्धार्थ बेटा, क्यों नहीं बताऊंगा, बताने के साथ चलो मैं तुम्हें खेत में ही सिखाता हूँ, तुम चिंता मत करो, तुम्हें खेती के बारे में सारी जानकारी हो जाएगी। हाँ पापा, आप सही कह रहे हो, खेत जाकर मुझे ज़रूर ही कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए पापा जी, हम अभी खेत चलते हैं। अरे सिद्धार्थ, कहाँ जा रहे हो तुम? सुबह का समय है, पहले नाश्ता कर लो फिर कहीं पर जाना तुम। अरे नहीं सीमा बहू, रहने दो, तुम सिर्फ चाय बना कर ले आओ, मैं सिद्धार्थ को आज राजू के ढाबली का स्पेशल समोसा कचौड़ी खिला कर लाऊंगा। अभी सिद्धार्थ खेत जा रहा है मेरे साथ। अच्छा ठीक है बाबूजी, आप लेकर जाओ सिद्धार्थ को खेत घुमा लाओ, इसी बहाने सिद्धार्थ भी खेत घूम लेंगे। अच्छा सुझाव है बाबूजी। और ये कहकर सीमा रूम के अंदर चली जाती है। और यहाँ पर पिंकी भी सोकर उठने लगती है। चलो मैं जल्दी उठ गई, नीचे जाती हूँ, नाश्ता कर लेती हूँ और मुन्नी को स्कूल भी छोड़ आऊँगी। कितना दिन हो गया उसे स्कूल नहीं लेकर गई हूँ। चलो मुन्नी उठ जाओ, तुम्हारे स्कूल का समय हो गया है, तुम्हें अभी स्कूल भी जाना है। अच्छा मुन्नी, मैं नीचे जा रही हूँ, तुम जल्दी से उठ जाना, ठीक है ना? यहाँ पर पिंकी छत से उतरकर नीचे की तरफ आ रही है। अरे सिद्धार्थ और बाबूजी, आपने नाश्ता कर लिया क्या? सिद्धार्थ जी भी आज बहुत जल्दी उठ गए। हाँ पिंकी जी, जल्दी उठ गया, सोच रहा हूँ आज पापा जी के साथ खेत घूम आऊँ। अरे हाँ सिद्धार्थ जी, ये तो बहुत अच्छी बात है, जाकर घूम आइए, हमारा खेत बहुत बड़ा है।
आपको वहाँ पर जाकर बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा बाबूजी, आज मैं जाकर मुन्नी को स्कूल छोड़कर आ जाती हूँ। बहुत दिन हो गया है मैं मुन्नी को स्कूल छोड़ने नहीं गई हूँ, आज चली जाती हूँ बाबूजी। अरे हाँ पिंकी बिटिया, तुम लेकर जाओ मुन्नी को स्कूल, मैं तो नहीं जा पाऊंगा। और फिर यह कहकर पिंकी के बाबूजी और सिद्धार्थ दोनों गैया को लेकर खेत जाने लगते हैं। चलो सिद्धार्थ बेटा, हम चलते हैं। तुमने अभी हमारा गांव भी नहीं देखा है, हमारा गांव बहुत बड़ा है, तुम्हें घूमकर बहुत अच्छा लगेगा। और ये कहकर दोनों जन चले जाते हैं। चलो भाभी, हमने नाश्ता तो कर लिया, वैसे आप दोपहर के खाने में क्या बनाने वाली हो? वैसे पिंकी, मैं सोच रही थी तुम्हारे पसंद का राजमा चावल और दाल मखनी बना लूँ, कैसा रहेगा? तुम्हें तो बहुत पसंद है, है ना पिंकी? अरे हाँ हाँ भाभी, बना लो, मुझे बहुत पसंद है। वैसे बहुत दिन हो गए हैं मुझे खाए। अच्छा भाभी, स्कूल का टाइम हो गया है, मुन्नी को लेकर जाती हूँ स्कूल छोड़ने। हाँ ठीक है पिंकी, तुम जाओ। अरे मुन्नी, तुम्हारा नाश्ता करना हो गया कि नहीं? अभी तुम्हारे स्कूल का समय हो गया है। हाँ बुआ, मेरा नाश्ता हो गया, चलो अब हम जल्दी चलते हैं स्कूल, नहीं तो टीचर बहुत डांटेंगी। मैं मम्मी को प्लेट दे देती हूँ, फिर हम चलेंगे बुआ स्कूल। ये लो मम्मी प्लेट, मैंने नाश्ता पूरा फिनिश कर दिया। अच्छा मुन्नी तुम रुको, मैं अपना पर्स लेकर आती हूँ, फिर हम चलते हैं स्कूल के लिए। हाँ ठीक है बुआ, पर जल्दी लेकर आओ। और फिर पिंकी अपना पर्स लाने के लिए चली जाती है। अरे भाभी, मैंने अपना पर्स कहाँ रख दिया? अरे ये रहा, चलो मैं जल्दी से अपना पर्स ले लेती हूँ। अच्छा भाभी, अब हम जाते हैं, बाय मम्मी। हाँ बाय मुन्नी, मन लगाकर पढ़ाई करना तुम। चलो मुन्नी जल्दी से, अभी हमें किरण के घर भी जाना है। चलो मुन्नी, हम पहुंच गए किरण के घर पर। अरे किरण, तुम क्या कर रही हो? तुम चिंकी को स्कूल के लिए तैयार कर दिया ना? हाँ पिंकी, हम कब से तैयार खड़े हैं, बस तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे। चलो किरण, बहुत अच्छी बात है, अब स्कूल का समय हो गया है, अब हम चलते हैं इन्हें छोड़ने के लिए। हाँ हाँ पिंकी, चलो चलते हैं। और ये कहकर किरण और पिंकी स्कूल आ जाते हैं। अरे किरण, लगता है हमें विद्यालय आने में लेट हो गया है। हाँ पिंकी, तुम सही कह रही हो, यहाँ पर तो मास्टरनी बैठकर पढ़ा रही है।
दोस्तों, ये चिंकी और मुन्नी का विद्यालय है जहाँ पर ये दोनों पढ़ती हैं। दोस्तों, मुन्नी और चिंकी को विद्यालय आने में लेट हो गया है। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है।
गुड मॉर्निंग टीचर जी, हम आ गए स्कूल छोड़ने के लिए। हमें माफ़ कर दीजिए, हमें स्कूल आने में लेट हो गया।
हाँ मुन्नी और चिंकी, तुम हमेशा लेट होते रहते हो, तुम्हारा बिल्कुल भी पढ़ाई में मन नहीं लगता है। दूसरे बच्चे तो टाइम पर आ जाते हैं। अगली बार आने में लेट हुआ तो क्लास के बाहर ही तुम्हें खड़ी करूँगी। चलो आज के लिए आकर बैठ जाओ। आप सब भी बच्चों को टाइम से स्कूल छोड़ा करिए। चलिए अब इन्हें बैठा दीजिए क्लास में। अच्छा ठीक है टीचर जी, हमें माफ़ कर दीजिए, हम लेट से आने के लिए बहुत शर्मिंदा हैं। और फिर मुन्नी और चिंकी क्लास में चले जाते हैं बैठने के लिए। चलो मुन्नी, हम यहीं पर बैठ जाते हैं एक साथ। हाँ चिंकी, चलो बैठते हैं। अच्छा टीचर जी, अब हम चलते हैं, अगली बार से ध्यान रखेंगे, इन्हें टाइम से स्कूल छोड़ा करेंगे। और ये कहकर पिंकी और किरण क्लास के बाहर चले जाती हैं। अरे किरण, उनके चक्कर में हमें भी डांट खाना पड़ा। हाँ पिंकी, तुम सही कह रही हो, चलो कोई बात नहीं। अच्छा किरण, चलो अब हम कुछ शॉपिंग करने चलते हैं। हाँ हाँ पिंकी, चलो चलते हैं। और यहाँ पर टीचर जी बच्चों को कुछ पढ़ा रही हैं। अच्छा बच्चों, जो मैंने कल होमवर्क दिया था तुमने कंप्लीट कर लिया ना? जिसका कंप्लीट नहीं हो जल्दी से खड़े हो जाओ। सबका कंप्लीट है, चलो बहुत अच्छी बात है, आप सब लोग बहुत अच्छे बच्चे हो, बहुत अच्छे बच्चे। चलो अब मैं तुम्हें हिंदी के अक्षर पढ़ाती हूँ। अच्छा चलो बच्चों, मेरे साथ पढ़ो। बताओ ये क्या है? अच्छा बच्चों चलो बताओ ये क्या है? का।
का
अब ये बताओ ये क्या है?
ख
अच्छा बच्चों ये बताओ ये क्या है?
ग
और ये क्या है?
घ ये ड़
अच्छा ये क्या है? अरे नहीं बच्चों, ये ड़ा है। अच्छा चलो बच्चे अब आगे बताओ ये क्या है?
च
च। और ये क्या है?
छ ज
और ये क्या?
ज
और ये?
झ।
वेरी गुड बच्चों, आपने बहुत अच्छे से पढ़ाई करके आया है। इसी तरह पढ़ते रहो और बड़े होकर अपने माता-पिता का नाम रोशन करो। बहुत अच्छे। चलो चलो दोस्तों, हमारा खाने की छुट्टी हो गया। टीचर जी घंटी भी बज गई। चलो मुन्नी, हम दोनों छत में बैठकर खाना खाते हैं। आज मैं गोभी के परोठे लाई हूँ। चलो बच्चों, तुम्हारा खाने की छुट्टी हो गया। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.